कोरोना देश में ना फैले इसके लिए देश में लॉक्डाउन लगा हुआ है लेकिन फिर भी लोग लॉक्डाउन का पालन नहीं कर रहे हैं ऐसे में हर राज्य की पुलिस लोगों को अलग-अलग तरह से जागरुक कर रही है धनबाद पुलिस ने लोगों को जागरुक करने का एक अनोखा तरीका निकाला है। धनबाद में पुलिस कोरोना और यम्राज का रूप धारन कर आम लोगों को कोरोना संक्रमण के खत्रे के प्रती जागरुक कर रही है। धनबाद की सडकों पर सदर्थाने की पुलिस, यम् और कोरोना का मुखोटा लगाये हुए लोगों को आगा करते हुए दिखाई दे रही है पुलिस लोगों को बता रही है कि इस संक्रामक बीमारी से बचने के लिए घरों में रहना बहतर है थोड़ी सी चूक और जान पर बन सकती है पुलिस के साथ धनबाद के विधायक राजसिनहा भी मौजूद देखे जो कि साथ ही हाथ बटाना है गाना गा कर लोगों को जागरो कर रहे है इस दोरान विधायक राजसिनहा ने कहा कि हर बुरा समय कुछ अच्छी चीज़ें भी सिखा जाता है इस कोरोना ने भी हमें एक अच्छी चीज़ सिखाई है उन्होंने कहा कि कोरोना की ही वज़ह से आज देश का पर्यावरन काफी हद तक स्वच हो गया है अलाकि यह कोरोना महमारी है और लोग तंग तबाह हो रहे हैं हर तरह से लेकिन कुछ चीज़ से फाइदा भी हुआ है समाज में एक जुट्टा बढ़ी है सबसे बड़ा तो जो वरदान साबित हुआ कि यह जो पर्यावरनी यह जो परदूशन था वह बिल्कुल अभी तो यह एक संदेश दे रहा है यह करोना बोलते हैं कि कुछ भी होता है तो एक अच्छा संदेश देखे जाता है तो जरूर यह संदेश वीरा कि जिस प्रकार से आज सारे लोग अमीर हो गरीव हो सभी प्रकार के भावनाओं से सभी प्रकार के जात पात धर्म सबसे उपर उठकर एक दूसरे को मदद करने के लिए तयार कर रहा है दियम का अच्छरसर पालन कर रहा है प्रसासन भी मानावता की रक्षा के लिए लगतार प्रसुसील है कोई चिंता नहीं कोई फिकर नहीं अपने अपनी चिंता नहीं उठी और परियावरन हो या जो भी हो एक दूसरे को मदद को सब सुदर रहा है तो यहां संदेश लिया और करोना हटने के बाद, बहुत जल्द हटने भी हो आला है इसके बाद, इस तरह की बातों को हम संकल्प लेके करें वहीं धनबाद की DSP मुकेश कुमार ने लोगों से अपील की जब जरूरी काम हो तब ही घर से बाहर निकले यम्राज कोरोना की दोस्ती है जहां कोरोना पहुंचते हैं यम्राज भी पहुंच जाते हैं तो आप सब आप सब इस बात का ध्यान रखें कि आप घर पर रहें बहुत ही आत्ती आवशक कारें तो घर से बाहर डिकलें लॉकडाउन कानू पालन करें घर में कोई घर के आजप आपको बता दें कि छारखन में कोरोना का चौथा मामला सामने आ चुका है। आपको बता चुका है।